हेलो एवरीवन, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आज हम लोग most important question and answers करने वाले हैं Electoral politics के। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, आपके स्कूल टेस्ट या स्कूल एग्ज़ाम में ज़रूर आएंगे इन क्वेश्चन से, और आप इन क्वेश्चंस को नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। और आपको करना क्या है कि अगर आपको ये क्वेश्चंस कम लगते हैं, कि आपको लगता है कि ये क्वेश्चन सफिशिएंट नहीं है, आपको और पढ़ने का मन करता है, तो आप उन और क्वेश्चंस को पढ़ सकते हैं, नो डाउट। पर मैं ये मानता हूँ कि आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़िएगा जो आज मैं आपको करवाने वाला हूँ। कम लगता है तो इसके अलावा आप और भी क्वेश्चंस को ऐड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। क्लियर? तो शुरुआत हम करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से कि डिस्कस the election process, कि इलेक्शन जो प्रोसेस होता है उसके बारे में बताएं। तो हम लोग पूरा चैप्टर ही हमने पढ़ा कि इलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है, constituencies डिवाइड की जाती है, फिर voters list बनाया जाता है कि हम लोग देखते हैं कि इलाके में कितने वोटर हैं, फिर डेट डिसाइड होती है जिस दिन सभी लोग जाकर वोट डालते हैं। फिर क्या होता है इवन कि मतलब डेट ऑफ the polling का मतलब ये डिसाइड हो जाता है कि हम कब वोट डालने जाएंगे। क्लियर? ये हो कि मतलब अब 15 तारीख को elections होगा, 20 तारीख को elections, ये होता है। फिर जो, जो भी election candidate खड़ा होता है वो फिल अपना Nomination फिल करता है कि मैं खड़ा होना चाहता हूँ, मैं खड़ा होना चाहता हूँ। स्क्रूटिनी ऑफ Nomination, उन नॉमिनेशंस की जांच होती है कि कौन सा बंदा ठीक है कौन सा नहीं है, उनको पैसा भी जमा करना पड़ता है कुछ। क्लियर? उसके बाद क्या हो जाता है, रिजेक्शन या विड्रॉ हो जाता है Nomination का, कि कई लोग रिजेक्ट हो जाते हैं, कई लोग अपना Nomination वापस ले लेते हैं कि नहीं भाई अभी इस, इस बार मैं इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करूँगा किसी भी रीजंस की वजह से। फिर जो भी लोग नॉमिनेट होते हैं वो लोग क्या करते हैं, election campaign करते हैं, प्रचार करते हैं, वोट मांगने जाते हैं लोगों से। फिर जब वो दिन आ जाता है जिस दिन वोटिंग डे होती है, उस दिन वोटिंग होती है जिसे हम इलेक्शन डे के नाम से भी जानते हैं। फिर फाइनली वोटिंग की counting होती है और उसके कुछ ही दिनों के बाद रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाता है। आया ना इतनी बात समझ? तो ये कुछ प्रोसेस होता है जो हम elections के दौरान होती हैं चीज़ें। अब यहाँ पे हमारा सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू होता है कि आपको ये बताना है कि जो elections कमीशन है उसके क्या पावर्स और क्या फंक्शंस होते हैं। क्लियर? सो ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमें पता है कि जो elections कमीशन होता है वो डिसीजंस लेता है हर एक आस्पेक्ट में कंडक्ट और कंट्रोल कराने के लिए elections को। साथ ही साथ वो क्या करता है, अनाउंसमेंट करता है elections के साथ और डिक्लेयर भी रिजल्ट्स को करता है। ये करता है अनाउंसमेंट कि कब होगा और हर एक चीज़ों पे कंट्रोल करता है इलेक्शन कमीशन। साथ ही साथ वो ये भी करता है कि अब रिजल्ट डिक्लेयर होगा, इन सारी चीज़ों को वो कोड ऑफ कंडक्ट भी लागू करता है। अगर कोई कोड ऑफ कंडक्ट को तोड़ता है तो उन्हें पनिश भी करता है। कोड ऑफ कंडक्ट हमें पता है कि एक रूल्स होता है, मतलब जो भी कैंडिडेट या पॉलिटिकल पार्टी उसको मानना पड़ता है during the election time. Clear?
सो, अगर कोई इसको तोड़ता है तो क्या करते हैं, इलेक्शन कमीशन उसे पनिश करता है, ये उसका काम होता है। और इलेक्शन पीरियड के अंदर इलेक्शन कमीशन की क्या जिम्मेदारी रहती है कि इलेक्शन वो सही से करवाए, साथ ही साथ इलेक्शन जब सही से वो करवाता है तो वो क्या कर सकता है, गवर्नमेंट को कुछ गाइडलाइंस दे सकता है कि आपको ये करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, ताकि किसी भी गवर्नमेंटल पावर का मिसयूज़ ना हो सके। क्योंकि आप पावर में तो आप ज़रूर चाहोगे कि अपनी पावर का मिसयूज़ करो, तो इलेक्शन कमीशन इसी चीज़ को रोकता है कि आप अपने पावर का मिसयूज़ ना कर पाए। इवन क्या होता है ताकि सभी लोग इक्वल हो जाएं, क्लियर, किसी को ज़्यादा सा भी बेनिफिट ना मिले। अगर कई लोगों को ऐसा लगता है कि कुछ गड़बड़ियां करा सकता है तो उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है कई गवर्नमेंट ऑफिसर्स का ऑफिसर्स का कि लगता है कि ये बंदा भी ठीक नहीं है या फिर ये अच्छे से काम नहीं कर पाएगा, तो उसको ट्रांसफ़र करवा दिया जाता है इलेक्शन कमीशन के द्वारा। अगला पॉइंट ये बता रहा है कि इलेक्शन जब ड्यूटी लगती है तो गवर्नमेंट ऑफिसर्स किसके अंडर में आ जाते हैं, इलेक्शन कमीशन के अंदर में आ जाते हैं। वो गवर्नमेंट का तब कहना नहीं मानेगी, तब सरकार कुछ भी कहे उन ऑफिसर से, आ, सरकार आ, का कहना वो लोग नहीं मानेंगे। वो किसका कहना मानेंगे, इलेक्शन कमीशन का कहना मानेंगे। पुलिस वाले ऑफिसर जो भी उस ड्यूटी में लगे हैं, क्लियर, ये नहीं कि सारे लोग जो भी इलेक्शन की प्रोसेस में लगे हैं वही लोग इलेक्शन कमीशन का कहना मानेंगे, क्लियर। तो ये कुछ पावर्स और कुछ फंक्शंस हैं, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब क्वेश्चन ये बनता है कि एक इलेक्शंस को कौन सी चीज़ें democratic बनाती हैं, हम कैसे ये पता करें कि किसी भी देश के अंदर या अपने देश के अंदर जो elections हैं वो democratic हैं या फिर नहीं। तो इसके लिए हमें कुछ चीज़ें देखना पड़ेगा। पहले हम ये देखेंगे कि हमारे देश के अंदर वन वोट और हो, सभी लोगों को जितने भी वोट हों उन सभी लोगों को इक्वल वेटेज दी जाए, ये हम देखेंगे। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि जो पार्टीज़ हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो जनता को रियल चॉइस ऑफर कर रही हैं वोटर्स को, कि मतलब जनता को एक सही आ, वो दे रही हैं, आ, क्या कहते हैं, आइडियोलॉजी अपना पेश कर रही हैं, जनता को जो जनता चाहती है उस तरीके की वो बातें कर रहे हो, क्लियर, ये होता है। Elections रेगुलरली होते हैं, ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो देखना चाहिए। साथ ही साथ candidate, the candidate prefer by the people should get elected, कि वही पर्सन इलेक्ट हो जिसको कैंडिडेट, जिसको जनता प्रेफर करे, ऐसा ना हो कि जनता ने चुना इसे जीत गया कोई और, ऐसा भी ना हो। अगला पॉइंट बताता है कि elections है ना वो फ्री और फेयर मैनर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, कोई चीटिंग ना हो, कोई गड़बड़ियाँ ना हो। यही सब चीज़ें एक elections को democratic बनाती हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि जो Electoral competition या फिर जो पार्टी पॉलिटिक्स होती हैं उसके क्या डीमेरिट्स होते हैं, उसकी क्या कमियां होती हैं। तो हम ये, हमें पता है कि जो Electoral कॉम्पिटिशन्स होते हैं वो डिसयूनिटी क्रिएट कर देते हैं, फैक्शनलिज्म क्रिएट कर देते हैं हर एक लोकेलिटी में।
आपने सुना ही होगा कोई ए पार्टी को सपोर्ट करिए, कोई बी को करिए, कोई सी को करिए, कोई डी करते, तो हम ये देखते हैं कि एक ही सोसाइटी क्या होती है, अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। क्लियर, डिवाइड होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर इस डिवाइड होने की वजह से लड़ाइयाँ ना हो, इस पे ध्यान रखने की बात है, ये चीज़ गौर करने वाली बात है। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या बताया जा रहा है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है और जो लीडर्स हैं वो अक्सर एक दूसरे पे एलिगेशंस लगाते हैं कि ये गंदा नेता है, वो आएगा वो इसको गाली देगा, वो आएगा, गाली तो वैसे नहीं देते, मतलब एलिगेशंस लगाते हैं कि इनको नहीं चुनो, ये इन्होंने ये काम किया गलत किया, इन्होंने ये काम गलत, मतलब एक दूसरे के ऊपर आरोप ही लगाते रहते हैं। अगला पॉइंट ये बताता है कि अक्सर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है, candidates होते हैं, वो इलेक्शन जीतने के लिए डर्टी ट्रिक्स का भी उपयोग करने लग जाते हैं। मतलब वो किसी ना किसी वे में बस उनका ये मानना रहता है कि उन्हें इलेक्शन जीतना है, चाहे उसके लिए उन्हें कुछ भी करना पड़ जाए। तो ये चीज़ें होती हैं जो कि गलत बात है। साथ ही साथ क्या होता है कि pressure to win electoral fight does not allow sensible long term policies to be formulated. कि अगर आप लोग प्रेशर ही रहेगा कि आपको इलेक्शन ही जीतना है, इलेक्शन ही जीतना है, तो इसकी वजह से कोई एक सेंस सेंस नहीं बन जाएगा, पॉलिसी सही तरीके से देश के अंदर अप्लाई नहीं हो पाएंगे। तो हमें कहने का मतलब ये है कि इलेक्टोरल फाइट्स होनी चाहिए, पर एक सेंस वे में हो, ठीक है, ये मतलब बेफालतू की फाइट्स हमें नहीं देखने को मिले तो ही है। क्लियर, अच्छी चीज़ है। अगली चीज़ बताया जा रहा है कि ये सारी जो डीमेरिट्स होती हैं या अनहेल्थी competition होती है, इसी वजह से क्या होता है, जो अच्छे लोग होते हैं वो इस अरीना में एंटर ही नहीं करते। वो इन सारी चीज़ों को देखते हैं कि डर्टी ट्रिक्स का उपयोग करते हैं, एलिगेशंस एक दूसरे पे लगाते हैं। तो कई लोग इस चीज़ से, पॉलिटिक्स से गंदा मानते हैं, गंदा समझते हैं और इसे इससे दूर ही रहना उनको अच्छा लगता है कि इन सारी चीज़ों से जितना दूर ही रहो उतना ही बेटर है। अगला आता है कि हमें elections की ज़रूरत क्यों है एक डेमोक्रेसी के अंदर। सो, इसका रीज़न ये है कि हमें elections की ज़रूरत इस वजह से है क्योंकि हम एक लार्ज कम्युनिटी हैं और ये पॉसिबल नहीं है सभी लोगों के लिए कि सभी लोग एक जगह पे इकट्ठा हो जाएं और हर एक दिन क्या डिसीजंस लिया जाए, सब लोग मिल बैठ के डिसीजंस ले। बिल्कुल भी नहीं, आपकी लोकेलिटी में भी सारे लोग एक जगह इकट्ठा नहीं हो पाएंगे और हर दिन तो नहीं इकट्ठा हो पाएंगे। क्लियर कि हर दिन वो बैठ के आप डिसीजंस लेके आज ये करेंगे आज वो करेंगे, नहीं, इतना लोगों के पास टाइम नहीं है। इसी वजह से हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं और इसी वजह से हमें इलेक्शन चाहिए रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए। और दूसरी चीज़ है कि अगर आ, अगर मान लेते हैं कोई ऐसी जगह मिल भी गई जहाँ पे सारे लोग इकट्ठा हो जाएं, हर दिन इकट्ठा हो पाएंगे, तो एक चीज़ ये रहेगा कि उनके पास क्या उतनी नॉलेज है, चलो टाइम भी हो गया उनके पास, जगह भी मिल गई, टाइम भी मिल गया, तो क्या उनके पास वो नॉलेज है कि उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या उनके पास उस चीज़ को लेकर उतनी अवेयरनेस है कि नहीं है, ये भी एक मैटर आ जाता है। इसी वजह से हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, हम उसको अपनी सारी जिम्मेदारी सौंप देते हैं। तभी कहा जाता है कि अपने रिप्रेजेंटेटिव को सही तरीके से चुनो, क्योंकि अगर आप अपने रिप्रेजेंटेटिव को अच्छे से नहीं चुन पाओगे तो अच्छे फैसले नहीं लेगा। तो हमें अपने अच्छे रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए हमें को उसके बारे में अवेयरनेस बढ़ानी चाहिए और फिर हम उसे चुन सकते हैं एक सही तरीके से। अब हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि model model code of conduct क्या होता है, तो मैंने आपको बताया था मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यही होता है कि elections के दौरान election commission code of conduct लागू कर देता है, मतलब ये कुछ रूल्स लगा देता है, उसी रूल्स को कोड ऑफ कंडक्ट कहते हैं, जिसे पॉलिटिकल पार्टीज़ या candidates को फॉलो करना पड़ता है। जैसे कि इसके अंदर ये चीज़ें होती हैं कि कोई भी पर्सन है वो वर्शिप का प्लेस उपयोग नहीं कर सकता अपने इलेक्शन प्रोपोगंडा के लिए, प्रचार के लिए इलेक्शन वर्शिप वाली जगह पे नहीं जा सकते आप। गवर्नमेंट के व्हीकल्स, एयरक्राफ्ट्स या ऑफिशियल फॉर elections का उपयोग नहीं कर सकते, मतलब सरकारी अफसरों का, सरकारी गाड़ियों का, सरकारी हवाई जहाज़ों का उपयोग आप elections के प्रचार में उपयोग नहीं कर सकते। अगला पॉइंट बताया जाता है कि जो मिनिस्टर्स हैं वो नए नींव नहीं रख सकते, किसी फाउंडेशन को ओपन नहीं कर सकते, किसी बड़े प्रोजेक्ट का प्रॉमिस नहीं कर सकते, बड़ी पॉलिसी का डिसीजंस नहीं ले सकते। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें रोक दी जाती हैं। आ, ये कहा जाता है कि अगर आपको करना ही है तो आप पहले ही करो, ये जब elections का टाइम होता है तब ये सारी चीज़ें करना अच्छा नहीं माना जाता, इसीलिए इन पे रोक लगाई जाती है, क्योंकि इससे आ, हो सकता है कि जो वोटर्स हैं उनका माइंड चेंज हो जाए। तो चेंज करना है तो पहले ही करो, इस टाइम पे नहीं करना, ठीक है। अब क्या चैलेंजेस होते हैं फ्री और फेयर elections करवाने के, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहला आता है कि मनी पावर को रोकना सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है, क्योंकि उन लोगों के पास जिनके पास ज़्यादा पैसा उनको एक एज मिल जाएगा, और एज मिलने की वजह से हो सकता है कि वो देश के लिए अच्छा ना हो, लोकेलिटी के लिए अच्छा ना हो। तो elections कमीशन की यही इंश्योर करता है कि हर एक जो पर्सन वो इक्वल लाइन पर हो। क्लियर? सभी लोगों का जो रेस हो एक एक लाइन से स्टार्ट हो, किसी का थोड़ा आगे भी ना हो। तो मनी पावर उनको थोड़ा आगे बढ़ाने में मदद कर देती है, तो इसी पे जितना कंट्रोल हो सकता है वो कंट्रोल करना चाहिए। मसल्स पावर भी उनको एक एज दे देता है, क्योंकि पा, वो पावरफुल रहते हैं। तो ये मेन चीज़ ये रहता है सबसे प्रॉब्लम कि जो पावरफुल पर्सन रहते हैं वो अक्सर क्या होता है क्रिमिनल कनेक्शन से बिलोंग करते हैं, तो इनका ये रोकना रहता है कि क्रिमिनल कनेक्शन वाले लोग ना आ पाएँ इसमें। क्लियर? क्योंकि वो अगर आ भी गए तो अच्छा काम नहीं करेंगे, वो सोसाइटी को और ज़्यादा बर्बाद करके रख देंगे। दूसरी चीज़ प्रॉब्लम ये देखने को मिलती है कि अक्सर क्या होता है पॉलिटिकल पार्टीज़ जो होती हैं वो अपने रिश्तेदारों को ही टिकट्स दे देती हैं, तो इस पे रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उन लोगों को चांस देना चाहिए जो लोग काम कर सकते हैं, अच्छे लोगों पे ट्रस्ट करना चाहिए, ना कि अपने रिश्तेदारों को टिकट आप दे दो, ऐसा चीज़ नहीं होना चाहिए।
ऑर्डिनरी जो वोटर्स होते हैं उनके पास चॉइस नहीं रहता, क्योंकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की आइडियोलॉजी एक जैसी होती, एक ही चीज़ के वादे करते हैं, तो वोटर्स बड़ा कंफ्यूज हो जाता है, उसे समझ ही नहीं आता सब तो एक ही वादे कर रहे हैं लेकिन कौन पूरा करेगा। कोई उनको ही चाहिए कि उनके वादे के साथ साथ कुछ और भी चीज़ें उन्हें दी जाएँ, क्लियर, मतलब उनके वादों में और भी कुछ वादे जोड़े जाएं, क्लियर, उनको और भी एक्स्ट्रा चीज़ें प्रॉमिसेस में दी जाएं, तब वो उनको लगेगा कि हाँ इसको चुनना ठीक रहेगा, इस तरीके की। अगला पॉइंट ये बताता है कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं या स्मॉलर पार्टीज़ होती हैं उनको बहुत सारे डिसएडवांटेजेस मिलते हैं। तो एक ये भी एक बहुत प्रॉब्लम है कि अगर आपकी पॉलिटिकल पार्टी बहुत छोटी है या आप अकेले ही कैंडिडेट हो, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो, तो आपको बहुत ही ज़्यादा डिसएडवांटेजेस मिलती है ड्यूरिंग the elections, तो इस पे भी रोक लगाने की ज़रूरत है। अगला क्वेश्चन ये कहा जाता है कि अनफेयर elections के अंदर प्रैक्टिसेस होते हैं। क्वेश्चन तो नहीं लिखा है पर क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा कि अनफेयर elections के अंदर प्रैक्टिसेस होते हैं वो कौन से हैं। तो हमें पता है कि अक्सर हम न्यूज़पेपर खबरों में भी सुनते हैं कि पुरान जो ग-, गलत नाम है उनको जोड़ दिया गया, जो जेन्युइन नेम्स है उनको हटा दिया गया voters list के अंदर से, तो ये नई चीज़ें होनी चाहिए। गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ का अक्सर दुरुपयोग किया जाता है, मिसयूज़ किया जाता है, तो ये नहीं होना चाहिए। अक्सर जो रिच candidates होते हैं वो मनी का उपयोग बहुत ज़्यादा करते हैं, अ, जो बड़ी-बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं वो भी पैसों का बहुत ही ज़्यादा उपयोग करती है, तो ये भी नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ जो वोटर्स हों उनके साथ किसी पोलिंग डे के ऊपर किसी भी टाइप की रिगिंग ना हो, मतलब, मतलब उनको डराया धमकाया ना जाए, क्लियर, क्योंकि डरा धमका के उनसे वोट मांगे जाते हैं, धमके पैसा दे के वोट मांगा जाता है, तो इस तरीके की चीज़ें ना हो तो ही बेहतर होगा हमारे देश के लिए। अब अगला क्वेश्चन ये जो और भी इम्पॉर्टेंट है, इसमें ये पूछा जाता है, हमने पढ़ा भी था elections campaign का ये टॉपिक है, हमने इसमें पढ़ा था कि election campaign के दौरान अलग-अलग जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं वो स्लोगन देती हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए कि इंदिरा गांधी ने कौन सी पार्टी से बिलोंग करती है, उन्होंने कौन सा स्लोगन दिया था और किस elections के दौरान दिया था। इसी तरीके से अलग-अलग हैं, इनके आपको स्लोगन पता होना चाहिए, इनके पार्टी पता होना चाहिए और कौन से elections के टाइम पे ये दिए थे आपको पता होना चाहिए। ये बहुत ही ईजी है, कोई टफ काम है नहीं, आप मुझे विश्वास है आप ये कर लोगे। ये वीडियो आप लगी है मुझे, लेकिन एक चीज़ सुनते जाओ कि आप लोगों को करना क्या है कि इससे और भी चैप्टर्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो बनी है, तो उन क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो देखो और अपने जो चैप्टर है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करो। मेरी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।